amrita singh एक प्रसिद्ध बॉलीवुड अभिनेत्री हैं, जिन्होंने 1980 और 1990 के दशक के दौरान हिंदी फिल्म उद्योग में महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। 9 फरवरी 1958 को पाकिस्तान के हदाली में जन्मी अमृता एक प्रतिष्ठित परिवार से आती हैं। उनके पिता शिविंदर सिंह विर्क एक सेना अधिकारी थे और उनकी मां रुखसाना सुल्ताना एक प्रसिद्ध राजनीतिक कार्यकर्ता थीं, जिन्होंने भारत में आपातकाल के दौरान प्रमुख भूमिका निभाई थी। अमृता भी अपने पिता की ओर से शाही वंश की हैं और उनमें सिख मुस्लिम विरासत का मिश्रण है। amrita singh एक विशेषाधिकार प्राप्त माहौल में पली बढ़ी, लेकिन उनका रुझान हमेशा फिल्मों की ओर था। नई दिल्ली के मॉडर्न स्कूल में अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद उन्होंने अभिनय के प्रति अपने जुनून को आगे बढ़ाया। उनके साहसी और आत्मविश्वासी व्यक्तित्व ने उन्हें बॉलीवुड में अलग पहचान दिलाई और उन्होंने उन्नीस सौ तिरासी में सनी देओल के साथ फिल्म बेताब से डेब्यू किया। यह फिल्म बेहद सफल रही और इससे बॉलीवुड में एक प्रमुख अभिनेत्री के रूप में उनका करियर शुरू हुआ। amrita singh का फिल्मी करियर 1980 और 1990 के दशक में खूब फला फूला। बेताब के बाद उन्होंने सनी, मर्द, अमिताभ बच्चन के साथ और साहेब जैसी कई सफल फिल्मों में अभिनय किया। अपनी मजबूत स्क्रीन उपस्थिति और बहुमुखी प्रतिभा के लिए जानी जाने वाली उन्होंने ग्लैमरस भूमिकाएं और अधिक गहन नाटकीय चरित्र दोनों समान सहजता से निभाए। हालांकि अपने युग की कई अभिनेत्रियों की तरह उन्हें पुरुष प्रधान उद्योग से गुजरना पड़ा। उनकी शुरुआती सफलताओं के बावजूद बॉलीवुड में लंबे समय तक करियर बनाए रखना चुनौतीपूर्ण था। अमृता को युवा अभिनेत्रियों से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ा और जैसे जैसे नए चेहरे इंडस्ट्री में आए, भूमिकाएं कम होने लगीं। फिर भी एक अभिनेत्री के रूप में अपनी बहुमुखी प्रतिभा साबित करते हुए उन्होंने अधिक चरित्र भूमिकाएं अपनाईं। उन्नीस सौ तिरानवे में amrita singh ने अपनी शादी के बाद अभिनय से दूरी बना ली और 2000 के दशक की शुरुआत में सहायक भूमिकाओं में वापसी की। amrita singh की निजी जिंदगी की मीडिया में खूब चर्चा रही है। उन्नीस सौ इक्यानवे में उन्होंने अभिनेत्री शर्मिला टैगोर और क्रिकेटर मंसूर अली खान पटौदी के बेटे saif ali khan से शादी की। उस समय उनकी शादी को अपरंपरागत माना जाता था, क्योंकि अमृता सैफ से 12 साल बड़ी थीं। प्रारंभिक मीडिया ध्यान के बावजूद इस जोड़े के बीच एक मजबूत बंधन था और उनके दो बच्चे थे, सारा अली खान, जो अब एक सफल बॉलीवुड अभिनेत्री हैं, और इब्राहिम अली खान। हालांकि शादी के तेरह साल बाद अमृता और सैफ ने 2004 में तलाक ले लिया।
अलगाव को अत्यधिक प्रचारित किया गया और अमृता ने बाद में अपेक्षाकृत कम प्रोफाइल रखना चुना। उन्होंने अपने बच्चों के पालन पोषण पर ध्यान केंद्रित किया, विशेषकर अपनी बेटी सारा की, जो उन्हीं के नक्शे कदम पर चलकर फिल्म उद्योग में आई। अमृता ने बॉलीवुड में चरित्र भूमिकाओं में वापसी की, जिसकी शुरुआत 23 मार्च 1931 शहीद से हुई, जहां उन्होंने सहायक भूमिका निभाई। कलयुग और शूटआउट एट लोखंडवाला जैसी फिल्मों में उनके अभिनय के लिए उनकी सराहना की गई। जटिल, मजबूत चरित्रों के उनके चित्रण ने आलोचकों और दर्शकों दोनों से सराहना अर्जित की। हाल के वर्षों में वह औरंगजेब और दो स्टेट्स जैसी फिल्मों में दिखाई दी, जहां उन्होंने आलिया भट्ट की ऑनस्क्रीन मां की भूमिका निभाई। उनके प्रदर्शन को खूब सराहा गया, जिससे पता चला कि समय के साथ उनका अभिनय कौशल और भी गहरा हुआ है। amrita singh अपने तलाक के बाद अपने निजी जीवन को निजी रखने में कामयाब रही हैं, मुख्य रूप से अपने बच्चों पर ध्यान केंद्रित करती हैं। उनकी बेटी सारा अली खान अक्सर इस बारे में बात करती रही हैं कि बॉलीवुड में उनके पूरे सफर के दौरान उनकी मां ने कितना सहयोग किया है। कहा जाता है कि अमृता अपने दोनों बच्चों के बेहद करीब हैं और उनकी जिंदगी में अहम भूमिका निभाती हैं। हालांकि अक्सर सुर्खियों में नहीं रहती, लेकिन भारतीय सिनेमा में अमृता का योगदान महत्वपूर्ण है। उन्होंने अपनी मजबूत, स्वतंत्र भूमिकाओं से रूढ़िवादिता को तोड़ा और अपने काम के लिए आज भी उनका सम्मान किया जाता है। उनकी यात्रा स्टारडम, व्यक्तिगत चुनौतियों और एक अभिनेत्री और एक मां दोनों के रूप में उनके लचीलेपन के बीच संतुलन को दर्शाती है।